हर हर महादेव। अध्याय सैंतीस। ब्रह्मा जी ने आगे बताया, हे नारद, शिव गिरजा के मंदिर में प्रवेश करने के बाद सब स्त्रियाँ एकत्र होकर उनकी आरती उतारने लगीं। विष्णु जी ने और हम सबने भी दोनों का पूजन किया। उस समय हम सबको इतना आनंद मिला कि जिस तरह दरिद्र को धन, अंधे को नेत्र और रोगी को अमृत प्राप्त हो जाने से होता है। हम सबने उनकी अलग अलग तरह से प्रार्थना की, जिससे शिव जी अत्यंत प्रसन्न हुए। फिर वहाँ से विदा होने की आज्ञा मांगते हुए शिव जी से ऐसा निवेदन किया, हे कैलाशपति, हम सब का जो मनोरथ है उसे आप भली भांति जानते हैं। आप हम पर कृपा बनाए रखें और अब हमें जाने की आज्ञा दें। उसके बाद क्रमशः वहाँ से सब लोग विदा हुए। शिवजी ने विष्णु और मुझसे कहा, मुझे तुमसे अधिक प्रिय और कोई नहीं है। तुम्हारे कहने से ही मैंने गिरजा से विवाह किया है। अब तुम भी अपने लोक को लौट जाओ। तुम्हारे सारे काम संपन्न हो जाएँगे। तारक दैत्य शीघ्र ही यमलोक में जाएगा। यह कहकर शिवजी हँसते रहे और चुप हो गए। विष्णु जी और मैं भी बड़ी प्रसन्नता से जय जय श्री शंभु, जय जय श्री शंभु कहते हुए उनकी प्रार्थना करते हुए वहाँ से चल दिए। सब बारात के चले जाने के बाद शिवगण उनकी सेवा करने में लग गए। शिवजी जगत पिता और गिरिजा जगत माता हैं। हम उनके श्रृंगार का किस तरह वर्णन करें? संसार में शिव के समान और कौन सहायक है? उन्होंने परब्रह्म होकर संसार के सारे दुख दूर करने के लिए विवाह किया, जिससे उनकी यह लीला कहकर सुनकर संसारी जीव मोक्ष पा लेते हैं। शिव गिरिजा के विवाह की ये कहानी अत्यंत मंगल है। इस संसार में शिव जी के यशगान के अलावा मुक्ति पाने का और कोई सरल साधन नहीं है। यद्यपि उनका यश अपार है, परंतु जितना सुना जाए भलाई के लिए उतना ही बहुत है। जो इस कहानी को प्रेम पूर्वक सुनेगा और दूसरे को सुनाएगा, वह शिव जी के समान हो जाएगा और आनंद प्राप्त करेगा। जो कम से कम भी इस कथा का पाठ करेगा, वो भी धन्य हो जाएगा। चारों वर्णों के जो लोग इस कहानी को पढ़ेंगे, उनके सारे रोग दूर हो जाएँगे। सब कष्टों से छुटकारा पाएँगे और अंत में मुक्ति प्राप्त करेंगे। इति श्री SHIV PURANE, श्री शिव विलासे तीर्थखंडे, ब्रह्मा नारद संवादे भाषायाम शिव गिरजा विवाह वर्णन नाम तृतीयो खंड समाप्तः।